सब को मेरा नमस्कार आज तो पॉल्यूशन बहुत ज़ादा बढ़ गया है अगर हम बाहर देखें तो चारो तरफ धुमा ही धुमा है चारो तरफ सांस लेने में दिक्कत हो रही है अपने बच्चों को बुजुर्गों को यहां की जवान लोगों को भी सब को सांस लेने में दिक्कत हो रही है आँखें जल रही है इतना ज़ादा पॉल्यूशन हो रहा है लेकिन मैं यही सोच रहा था कि आखिर हम दिल्ली के लोगों का कसूर क्या है इतना ज़ादा जो हम लोग अभी बरदाश्ट कर रहे हैं दिल्ली के लोगों का क्या कसूर है इस साल लगबग फरवरी से लेके 10-15 अक्टूबर तक हमारे दिल्ले में पॉलुशन ठीक था, हवा साफ थी, आसमान साफ था, आप ये तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें आज से 20 दिन पहले दिल्ले के आसमान की है, कितना साफ सुत्रा निला आसमान है दिल्ली का, उन द आरे दिखाई दे रहे थे रात को, चान दिखाई देता था रोज, और ये तस्वीरें आज की है, चारो तरफ धुवाई धुवाँ, चारो तरफ पॉलूशन ही पॉलूशन, आखिर इन 20 दिनों के अंदर, दिल्ली के लोगों ने तो कुछ गड़बड नी की ना, दिल्ली क इस दिनों के अंदर जो हमारा आस्मान खराब हुआ है, ये जो बाहर से फसल जलने का धुवाँ दिल्ली के अंदर आ रहा है, इस वज़े से आस्मान खराब हो गया, इस वज़े से चारो तरफ धुवाई धुवाई है, पहले हम इसको समझें कि पिछले अभी आज से कुछ कुछ साल पहले तक दिल्ली के अंदर पूरा साल पोलुशन रहता था पूरा साल हमारा जीना मुश्किल होता था लेकिन हम सब दिल्ली वालों ने मिलके आप सब लोगों ने मिलके दिल्ली के अंदर पिछले कुछ सालों में खूब महनत की और उसकी वजए से बाकी पूरा साल पॉलुशन कम हुआ जैसे पहले दिल्ली में खूब बिजली जाया करती थी जब बिजली जाती थी तो खूब डीजल के जनरेटर सेट याद है वो हॉंडा वाला लाल रंग का हर जगे हर घर में हर दुकान के ऊपर वो ता था रसी खींच के जनरेटर वो चलाया करते थे लग दो गए उनका धुआ बंदो गया इसकी वज़े से पॉलुशन कितना कम हुआ है दिल्ली के अंदर हम सब लोगों ने मिलके लगभग कई 100 एकड लगभग 600 एकड जमीन पे एक्स्ट्रा पेड़ लगे हैं दिल्ली के अंदर दिल्ली के अंदर फॉरेस्ट कवर जिसको कहते ह वो बढ़ा है इसकी वज़े से दिल्ली के अंदर पॉलुशन कम हुआ है केंदर सरकार ने दिल्ली के दोनों तरफ पहले रात को दिल्ली से ट्रक जाय करते थे माली जे हर्याना से एक ट्रक को बहादर जाना है गाजयबाद तो वो दिल्ली के अंदर से होतके गुजरता था उतर परदे से हर्याना में आना है वो दिल्ली के अंदर से होके रात को गुजरता था रात को वो धुमा चोड़ता हुआ जाता था सारी रात धुमा भर जाता था दिल्ली के अंदर और सुबह जब उठते थे तो चारो तरफ धुमा ही धुमा होता था के अंदर सरकार ने East-West Peripheral Road बनाए हैं उसकी वज़े साब ये सारे ट्रक बाहर से जाने लग गए इस वज़े से दिल्ली में धुमा कम हो गया दिल्ली में जितनी इंडस्ट्री थी पांच साड़े पांच हजार इंडस्ट्री जो ऐसा फ्यूल इस्तेमाल करती थी जिसे पोलुशन होता था वह सारा बदल दिया हम लोगों ने सक्ति करके दिल्ली के लोगों ने इंडस्ट्री वालों ने मिल के उस पोलुशन को खत्म कर दिया पूरा फ्यूल बदल दिया वह अच्छे फ्यूल के ओपर आगे हैं उसी तरह से दिल्ली में जहां-जहां construction होती थी, वहां रेड मार मार के, रेड मार हमार के, हमने, हमारे मंत्रियों ने, सब ने मिल के, जहां dust होती थी, वहां उनके उपर fine लगा-लगा के, ऐसे सब जगहों को dust को कम करने की कोशिश की है, इस बर दिवाली पर आप लोगों ने कमाल करके दिखाया, दिवाली के उपर इतने कम पठाके, पठाके बजे, लेकिन लगबग 80%, 70% बच्चे मैंने बच्चों से पूछता, बच्चे कहते हैं, उने पठाके ने बजाए, 15-20% बच्चों ने पठाके बजाए, हमारे बच्च हमारी सेहत का माम लाए, हमारी सांसों का माम लाए, हमारे बच्चों की, हमारे परिवार की, हमारे दिली के लोगों की सेहत दाओं पे लगी हुई है, हम ब्लेम के हम क्यों करेंगे, ब्लेम करने से हमें क्या मिलता है, हम केवल ये कहना चाहते हैं कि इस समय बिमारी क्या है, बिमारी ये है कि फसलों का धुआ यहां आ रहा है, और फसलों के दुवह को रोकना है, हम किसी को ब्लेम नहीं करना चाते हैं, हम बस यह कहरे हैं, सारे मिलके आईए इस फसलों के दुवह को रोकने की कोशिश करें, इसमें कोई दो रहा है नहीं कि फसल का धुआ सारी एजंसी बता रही है सारे इंजीनियर सारे साइंटिस्ट सारे एक्सपर्ट बता रहे है कि फसल का धुआ दिल्ली के अंदर आ रहा है इस वचे से चार उत्रफ इतना पुलुशन है तो ब्लेमिंगें करने का हमारा कोई पर बिल्कुल राजनीती नहीं होने चाहिए लेकिन हमारा यह कहना है सारी सरकारें मिलके बैठके इसके उपर हम सारे मिलके बैठके इस पर बात करें लेकिन यह कैसे होगा इसके उपर कौन अभी जैसे पंजाब और हर्याना में टोटल 27 लाक किसान हैं और अभी तक वहां पिछले डेड़ दो साल में 65,000 मशीने बटी हैं जो की किसानों को फसल जलाने से रोकने के बजाए बिना फसल जलाए उसको हार्वेस्ट करने के में मदद करती है तो 27 लाक किसानों तक कब तक पहुंचेंगे कितने साल में पहुंचेंगे हम लोग अभी कितने साल और हमें भुगतना पड़ेगा यह सारे मुद्धे हैं जिसके उपर हमें चर्चा करने की जरूरत है लेकिन हम हाथ पे हाथ रखते तो नहीं बैठ सकते बाहर से जो धुआ आ रहा है वो तो आ रहा है लेकिन अपने दिल्ली के अंदर का जो पल्यूशन है उस पे तो कोशिश करके इ और कम करते है और कम करते हैं तो में दो चीजएं आप से एक तो कल से «अढ़ इवन शुरू हो रहा है» सुबे हुआ आथ वजे से शाम को आठ बझे तक मेरी आप लोगों से सबसे विंती है मेरे लिए नहीं अपने बच्चों की खातिर अपने परिवार की खातिर हम सब लोगों के दिल्ली की खातिर अपने दिल्ली परिवार की खातिर अपने दिल्ली के दो करोड लोगों की खातिर आईए इसको पालन करें अच्छे से पालन करें, सुबह आठ वजे से शाम को आठ वजे तक, तो आप, अगर आपके पास और नंबर की गाड़ी है, तो वो और तारिख को चलेगी, इवन नंबर की गाड़ी है, इवन तारिख को चलेगी, दूसरे दिन, आप क्या करेंगे, दूसरे दिन अपने दोस् मैं भी फॉलो करूंगा, मैं भी और इवन फॉलो करूंगा, मेरे उपर भी लाग होगा, मेरे मंत्रियों पर भी लाग होगा, मेरे अफसरों पर भी लाग होगा, कल से मैं भी अपने किसी एक मंत्री के साथ सुबह रा गाड़ी शेयर करके जाया करूंगा, आप भी फॉलो अपने किसी दोस्त के साथ आप टाइप कर लीजिए उसके साथ रोज जाना और दूसरा ये मैं स्कूल के बच्चों के जरीए मास्क्स भिजवा रहा हूं आपको जिस दिन जरूरत पड़े आपको लगे सांस लेने में दिक्कत हो रही है उन मास्क्स का इस्तेमाल कर लेना इत चिंता है अपने दिल्ली परिवार के दिल्ली के दो करोड़ों की मुझे बहुत जादा चिंता है आईए मुझे लगता है कुछ दिन की बात है हम सब लोग मिलके इसका सामना करें बहुत-बहुत शुक्रिया दिल्ली और NCR की सभी लेटिस अप्डेट के लिए देखते रह झाल